ये है class eighth English New Gems Ratna Sagar chapter number six after twenty years, यानी बीस साल बाद। इस कहानी के जो घटना है वो करीबन रात के दस बजे की है। अंधेरा हो चुका था, ठंडी हवाएँ चल रही थी। New York city business avenue ये उस उस जगह, वो जगह थी। इसकी शुरुआत हुई एक पुलिसमैन के साथ, जिसको एक इंसान मिला, एक अंधेरे में एक दरवाजे के पास खड़ा हुआ। उस मैन ने, उस इंसान ने फिर एक्सप्लेन किया कि क्यों वो उस जगह पर खड़ा हुआ है। तो यहाँ पे स्टोरी हम स्टार्ट करते हैं। स्टोरी की स्टार्टिंग में बताया गया है कि एक पुलिसमैन जो अपने मार्ग पर अपनी ड्यूटी दे रहा था और बड़ी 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 ही प्रभावशाली से चल रहा था। वो जब प्रभावशाली से वो उसकी चाल थी, वो बहुत ही उसकी हैबिट थी, उसकी एक हैबिट थी, ना कि वो दिखावा कर रहा था, क्योंकि वहाँ पर जो दर्शक थे वो भी बहुत कम थे। रात के लगभग दस बजने ही वाले थे, ठंडी हवाएँ चल रही थी, डस्ट भी थी उस हवाओं में, साथ ही कुछ बूंदाबांदी भी हो रही थी। जो वहाँ की स्ट्रीट थी वो लगभग खाली हो चुकी थी। अगर आसपास देखें तो लोग जा चुके थे अपने, मतलब लोग जो है सोने के लिए जा चुके थे। और यहाँ अगर इधर उधर देखोगे तो कुछ ही लाइट्स जल रही थी, जैसे सिगार स्टोर की लाइट जल रही थी या ऑल नाइट लंच काउंटर्स की लाइट्स जल रही थी। पर ज़्यादातर जो मेजोरिटी जो डोर्स थे, ज़्यादातर जो बिजनेस प्लेसेस थे वो बंद किए जा चुके थे। जब पुलिसमैन कुछ सर्टेन ब्लॉक्स आगे गया और बीच सर्टेन ब्लॉक्स में आगे की तरफ बढ़ा और वो बीच में पहुंचा तो उसने उन्हें अपनी जो चाल थी वो धीमी कर ली। उसने देखा डोरवे के पास अंधेरे में हार्डवेयर स्टोर के सामने एक इंसान जो है खड़ा हुआ है और उसके माउथ में एक अनलाइटेड सिगार है। अनलाइटेड मतलब जो सिगार जल नहीं रही हो। जब पुलिसमैन उसकी तरफ बढ़ा तो मैं अचानक वो इंसान बोल पड़ा कि यहाँ पर सब कुछ सही है ऑफिसर, बस मैं यहाँ पर अपने फ्रेंड का इंतज़ार कर रहा हूँ। यहाँ पर हमारा मिलना तय हुआ था करीबन बीस साल पहले। आपको तो ये थोड़ा फ़नी लग रहा होगा, है ना? चलो मैं आपके लिए एक एक्सप्लेन कर देता हूँ, अगर आप सुनिश्चित करें कि यहाँ पर सब कुछ सही है। फिर उस इंसान ने बताना स्टार्ट किया कि वो कुछ समय पहले यहाँ पर एक रेस्टोरेंट हुआ करता था, जहाँ पर अब एक स्टोर खड़ा है। उस रेस्टोरेंट का नाम था big Joy band Brandy's restaurant. Until five years ago, मतलब करीबन पाँच साल पहले, उस पुलिस मैन बता रहा है कि पाँच साल पहले उस रेस्टोरेंट को हटा दिया गया था या तोड़ दिया गया था। फिर वो इंसान उस जो दरवाजे के पास खड़ा था, वो डोरवे के पास खड़ा था, वो अपनी एक मैच मैच स्टिक निकालता है और अपनी शिकार को जलाने लगता है। उस मैच स्टिक की जब वो शिकार जलाता है तो रोशनी में उसका पीलापन चेहरा दिखता है। उसका जबड़ा जो था स्क्वायर शेप में था और उसकी आईब्रो के पास में एक वाइट कलर का निशान बना हुआ था। उसके स्कार्फ में डायमंड्स लगे हुए थे। फिर इंसान फिर से बताता है, वही इंसान जो दरवाजे डोरवे के पास खड़ा था, कि 20 साल पहले आ, और बीस साल पहली रात आई डाइंड here, मतलब मैं और मैंने यहाँ पर लंच किया था अपने दोस्त जिमी वेल्स के साथ, जो कि मेरा बेस्ट चम था, मतलब मेरा बेस्ट फ्रेंड था और इस दुनिया में सबसे बेस्ट फ्रेंड था मेरा वर्ल्ड का, मतलब इस वर्ल्ड में सबसे बेस्ट था वो। वो और मैं यहाँ एक साथ बड़े हुए हैं न्यूयॉर्क में, हम दोनों भाइयों की तरह रहते थे। वो अट्ठारह साल का था और मैं बीस साल का था। अगली मॉर्निंग जब हम यहाँ हमें अपना भाग्य बनाना था तो मैं वेस्ट की तरफ चला गया और आप जिमी जो जिमी है उसको तो यहाँ से न्यूयॉर्क से निकाल ही नहीं सकते। जिमी का तो मानना यही था कि अर्थ पर सिर्फ न्यूयॉर्क ही एक ऐसी जगह है जहाँ पर आप भाग्य बना सकते हो। फिर हम अपनी अपनी बातों पर एग्री हो गए और आखिर बार आखिरी बार हम यहाँ पर फिर से मिले करीबन एग्जैक्टली बीस साल पहले। इस यहाँ पर बीस साल पहले हमने ये तय किया था कि कोई भी कुछ भी मैटर हो, कैसी भी हमारी कंडीशन हो, किसी भी जगह पर हम रहते हो, हम एक साथ यहाँ पर आएंगे और एक साथ एक दूसरे से मिलेंगे और देखेंगे कि बीस सालों में हमने क्या पाया, हमने कौन हमने किस डेस्टिनी पर हम लिख ली हैं और हम क्या बनेंगे। ये सब चीज़ें हम बीस साल बाद हमें यहाँ पे बातें करनी थी। फिर पुलिसमैन कहता है ये तो बहुत ही बातें बहुत ही इंटरेस्टिंग लग रही है, साउंड्स बड़ी मतलब ये जो बातें तुम बता रहे हो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। Rather a long time between meeting थी, मतलब वो कह रही हैं कि बहुत समय हो चुका है तुम्हें मतलब एक साथ मिले हुए, क्या तुमने तुम्हारे जो फ्रेंड है बीस साल बीतने के बाद क्या तुम फिर से उसे मिले थे या किसी तरीके से बात हुई थी उससे? तो वो इंसान कहता है वेल यस, हाँ बिल्कुल हुई थी, कुछ समय तक हमारा एक साथ मतलब बातें होती थी, पर करीबन एक से या दो करीबन एक साल या दो साल बाद हमने एक दूसरे का पता खो दिया। क्योंकि आप देख देखोगे कि जब हम मैं वेस्ट में गया था तो वहाँ पे बड़ी ही बहुत ज़्यादा बड़ी जगह है वो वेस्ट में, और मैं वहाँ पर हमेशा बिज़ी रहता था कामों में, बहुत ज़्यादा बिज़ी रहता था, इधर उधर ट्रैवल करता था, तो मुझे बहुत ही कम टाइम मिलता था। पर मैं जानता हूँ जिमी को, वो मुझसे यहाँ पर मिलने ज़रूर आएगा अगर वो ज़िंदा है। वो बहुत ही ट्रस्टेड है, मतलब वो भरोसेमंद है और मेरा सबसे पुराना सबसे भरोसेमंद दोस्त है इस दुनिया में। मैं उसे नहीं भूल सकता। मैं यहाँ से थाउजेंड मील आया हूँ, थाउजेंड मील दूर दूरी तय करके आया हूँ आज रात, और ये मेरा कीमती वक्त बेकार नहीं जाएगा अगर वो मुझसे मिले। फिर वो जो वेटेड मैन था, वेटिंग मैन कौन है जो दरवाजे के पास खड़ा था, वो अपनी एक घड़ी निकालता है जिसकी लीड में यानी उसके ढक्कन में कुछ डायमंड्स लगे हुए थे। वो कहता है उस घड़ी को देखकर बस दस बजने में तीन मिनट ही बाकी हैं, एग्जैक्टली टेन ओ क्लॉक, करीबन दस बजे ही हम यहाँ से इस रेस्टोरेंट से अलग हुए थे।
तो पुलिसमैन कहता है उसकी वॉच को देखते हुए did pretty well out west did not you मतलब कि तुमने बहुत ही अच्छा किया है लगता है वेस्ट में मतलब बहुत अच्छा तुम्हारा भाग्य रहा है। तो वही इंसान कहता है यू बैट बिल्कुल आपने सही कहा, पर मैं आशा करता हूँ जो जिमी है उसने करीबन इसका आधा तो कमा ही लिया होगा। वो बहुत ही धीमा किस्म का इंसान है, पर मेहनती भी है और एक अच्छा साथी भी है। मुझे तो बहुत से लोग, बहुत से चालाक चालाक लोगों के साथ कम्पीट करना था मतलब कंप्लीट कंपटीशन करना था और उनसे मैंने कम्पीट किया भी और अपनी भाग्य को बनाया और इतने सारे पैसे कमाए। पर जो भी इंसान वेस्ट में जाता है द मैं जो भी इंसान न्यूयॉर्क में रहता है, वो न्यूयॉर्क का ही बन के रह जाता है। पर अगर वो वेस्ट में जाएगा तो उसे एक तरीके से उसकी जो बिहेवियर है, उसका जो नज़रिया है, उस पर एक रेजर एज की तरह मतलब उसकी जो बनावट है, उसमें एक धार की तरह काम करेगी, जो अगर वो वेस्ट में चले जाए मतलब वो डेवलप होगा वेस्ट में जाकर, इस तरीके से वो कहना चाह रहा है। फिर जो पुलिसमैन है, अपने डंडे को घुमाता है और एक दो कदम आगे बढ़ता है और कहता है कि I will on my way मैं अपने मार्ग पर जा रहा हूँ मतलब अपनी ड्यूटी पर जा रहा हूँ और मैं आशा करता हूँ कि तुम्हारा दोस्त तुम्हें जल्दी ही मिल जाएगा। Going to all call to call him time him sharply यानी मैं यहाँ पे कहना का मतलब है, पुलिसमैन कह रहे हैं कि मैं तो जा रहा हूँ, अगर वो नहीं आया तुम्हारा दोस्त करीबन जो समय तुम्हें दिया है तो तुम क्या करोगे? तो वे क्या क्या तुम चले जाओगे उसे छोड़कर? तो यहाँ पे कहता है वो आदमी I should not say not मैं बिल्कुल भी नहीं ऐसा करूँगा। मैं करीबन आधा घंटा तो उसे और दूँगा करीबन। अगर जिमी यहाँ पर कहीं भी अर्थ पर ज़िंदा है तो वो समय पर मेरे पास ज़रूर आएगा ऑफिसर। ठीक है, पुलिसमैन कहता है, गुड नाइट सर। ठीक है, गुड नाइट। और अपने मार्ग पर, अपनी बीट पर जो भी उसे पेट्रोलिंग के लिए दिया हुआ था मार्ग, उस पर चला, चल देता है और दरवाज़ों पर अपने डंडों को पीटते हुए चेक करता है कि सभी दरवाजे बंद हैं या नहीं। इस तरीके से वो अपनी पेट्रोलिंग कर रहा होता है। फिर जहाँ पर मौसम बिल्कुल सही था ठीक ठाक था, पर अब वहाँ पे ठंड और ज़्यादा बढ़ चुकी थी, ठंडी हवाएँ और ज़्यादा तेज़ हो चुकी थी, है ना, बहुत तेज़ तेज़ हवा चल रही थी। अब वहाँ पर बहुत ही कम पेडिस्ट्रियन बचे हुए थे उसके आस पड़ोस में, और वो भी बड़ी ही जल्दी जल्दी से आ, मतलब भागे दौड़े जा रहे थे अपने घरों में, और उनके जो कोट के कॉलर हैं वो हाई थे, मतलब कानों तक पहुँच रहे थे, उनकी हाथे हाथ जो उनके हैंड्स थे वो उनकी जेब में पहुँच रहे थे, मतलब ठंड से वो बचा रहे थे अपने आप को कॉलर को ऊपर करते हुए और अपने हाथों को जेब में रखते हुए। And in the door of hardware store the man who came a thousand miles fill an appointment. अब यहाँ पे जो इंसान थाउजेंड मील से दूर से आया था, वो इंसान जो हार्डवेयर स्टोर के पास खड़ा था, आ, हाँ, वो क्या करता है, वो अपनी अपने दोस्त से, जिस अपने दोस्त से मिलने आया था, वो अपने सिगार को निकालता है, सिगार को, और स्मोक करने लगता है और अपने दोस्त का इंतज़ार करता है। करीबन 20 मिनट के बाद एक टोल मैन वहाँ पर आता है जो कि जिसने एक लॉन्ग सा ओवरकोट पहना हुआ था। उसके कॉलर भी उसके कानों तक पहुँच रहे थे, मतलब उसने भी कान को ढका हुआ था ठंड की वजह से। Hurried across opposite side of the street, वो जल्दी जल्दी अपोजिट साइड से, उसकी जिस मार्ग पर वो खड़ा था उसके अपोजिट साइड से वो उसकी तरफ आ रहा था। वो डायरेक्टली उसी वेटिंग मैन के पास आया जो इंतज़ार कर रहा था और डाउटफुली ये क्वेश्चन पूछता है, क्या तुम ही बॉब हो, क्या तुम ही वो बॉब हो? यानी अब देखो यहाँ पे हमें पता चला है कि वो इंसान जो इतनी देर से इंतज़ार कर रहा था अपने दोस्त का, उसका नाम था बॉब। ठीक है, बॉब का वो नाम बताता है कि तुम ही बॉब हो। तो वो बॉब कहता है, is that you Jimmy Wells, क्या तुम जिमी वेल्स हो? ठीक है, ये कहता है। और फिर bless my heart exclaim the new arrival, जो नया इंसान आता है वो बहुत ही खुश होता है उसको देखकर और अपने हाथों से उसके हाथों को पकड़ लेता है एक साथ और कहता है इट्स बॉब, ज़रूर ये तो बॉब ही है, मैं मुझे विश्वास है कि बॉब है, मतलब बॉब ही हो तुम। फिर वो बॉब कहता है I was certain I find you here if you are were still in existence, मुझे विश्वास था कि मैं तुम्हें ज़रूर ढूंढ लूँगा अगर तुम यहाँ पर जिंदा हो। Well well well, twenty years is a long time, बीस साल बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं। हमारा ओल्ड रेस्टोरेंट वो भी जा चुका था, जा चुका है बॉब। मुझे ए, मेरी तो इच्छा यही थी कि अगर हम इस बार मिले तो लास्ट में, लास्ट टाइम हम दोबारा से यहाँ पर एक और बार डिनर ज़रूर करेंगे। तो बताइए, मतलब वो जिमी वेल्स कह रहा है, तो बताओ कि वेस्ट ने तुम्हारी तरह तुम्हारे साथ कैसे ट्रीट किया, मतलब कि, किस तरीके का तुम्हारा बिहेवियर, मतलब कैसा दिन बीते तुम्हारे वहाँ और तुमने क्या करा वहाँ पे। तो यहाँ पर वो कहता है I has given me everything, it has given me everything, उसने मुझे सब कुछ दिया जो मुझे चाहिए था। You have you have change lot Jimmy, तुम बहुत ज़्यादा बदल चुके हो। मुझे मैंने ये बिल्कुल भी नहीं सोचा था कि तुम uh, दो से तीन इंचेस और लंबे हो जाओगे। फिर जिमी कहता है ओ I grow bit after a twenty years, मैं थोड़ा सा और बढ़ गया बीस सालों के, इन बीस सालों में। तुमने तो बहुत ही अच्छा doing well in New York Jimmy, क्या तुमने भी अच्छा किया है न्यूयॉर्क में रहते हुए? तो जिमी कहता है लगभग मुझे एक पोजीशन मिली है सिटी के एक डिपार्टमेंट में। कम ऑन बॉब, हम जो है एक प्लेस पे जाते हैं, मैं एक प्लेस जानता हूँ, हम वहाँ पर जाएंगे और वहाँ पर बैठकर आराम से बात करेंगे अपने पुराने समय की। तो दोनों मैन स्ट्रीट पर आगे की तरफ चलने लगे, एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ था उन दोनों ने। और यहाँ पर जो बॉब है वो अपनी ही ईगो में, अपने ही घमंड में अपनी सक्सेस के बारे में बता रहा है, अपने इतिहास के बारे में कि कैसे उसने हिस्ट्री में।
ओके, तो यहाँ पर वो अपने इतिहास के बारे में बता रहा है कि किस तरीके से उसने सक्सेस मिली है और और जो इंसान जो जिम्मी वेल्स था उसने अपने आप को कोर्ट में ढका हुआ था और इंटरेस्टिंग से उसकी बातें सुन रहा था। फिर एक ड्रग स्टोर यानी दवाइयों के एक दवाइयों का एक दुकान थी जहाँ पर इलेक्ट्रिक लाइट जल रही थी, वो वहाँ पर पहुँचे। जब वो लाइट के सामने पहुँचे तो उन एक दूसरे को उन्होंने देखा, क्योंकि पहले से वो इतनी देर से अंधेरे में थे, अब वो रोशनी में आ चुके हैं। तो जब वो एक दूसरे को देखते हैं तो वो दंग रह जाते हैं एक दूसरे को देखकर। और यहाँ पर जो मैन वेस्ट से आया था यानी बोब, वो अचानक से उसका अब उस इंसान का हाथ छोड़ देता है और कहता है तुम जिमी वेल्स नहीं हो। ठीक है, गुस्से में ये कहता है कि 20 साल तो बड़ा लंबा समय होता है, पर इसका मतलब ये नहीं किसी किसी की नाक जो है वो रोमन से पग में बदल जाए। देखो रोमन जो होती है एक लंबी नाक होती है, एक ऊँची नाक, और पग जो है एक चपटी नाक होती है। यहाँ पर रोमन और पग दो अलग अलग नोज के शेप दिए हुए हैं। तो वो यही कहता है कि इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारी नाक ही बदल जाए, नाक की शेप। फिर वो टोल मैन कहता है तो ऐस इतना तो इन सम टाइम्स इन समय में जो है कुछ इंसान तो अच्छे इंसान से बुरे इंसान में भी बदल जाते हैं। तुम जो है अरेस्ट कर लिए जा चुके हो टेन मिनट्स के टेन मिनट्स में, तुम करीबन दस मिनट से मेरे अरेस्ट में हो, मेरी मतलब मैंने अरेस्ट कर लिया है सिल्की बॉब तुम्हें। शिकागो ने शिकागो ने को लगता है कि तुम यहाँ पर आए हो, मतलब हमारे यहाँ पर आए हो, तो उन्होंने हमें जो है कांटेक्ट किया था कि वो आ, मतलब हमारे ज़रिए हम तुम्हें पकड़े और वो तुमसे बात करना चाहते हैं शिकागो। ठीक है, और फिर जो है वो कहता है टोल इंसान कि क्या तुम शांति से हमारे साथ चलोगे, शांति से चलते हो या नहीं। तो वो उसे पुलिस स्टेशन ले जा ही रहा होता है, तभी उसे एक नोट्स भी वो निकाल कर देता है। वो कहता है कि मैं I was asked to hand to you, मतलब यहाँ पे वो एक नोट निकालता है, एक लेटर, और वो कहता है कि मुझसे कहा गया था कि इसको तुम्हारे तुम तक दे दूँ, तुम्हें पहुँचाने के लिए मुझसे कहा गया था, तुम्हें इसे रीड करना होगा। Here is at the window, it's from patrolman Wells. ये उस इंसान का है जो पेट्रोलिंग कर रहा था, जो सब रात के समय तुम्हें मिला था, वही पुलिसमैन, उसने ये नोट भिजवाया है तुम्हारे लिए। उस वो इंसान उस नोट को अनफोल्ड करता है, उस पीस ऑफ पेपर को अनफोल्ड करता है, ओपन करता है और उसे रीड करना स्टार्ट करता है। जब रीड करता है तो उसके जो हाथ है वो बिल्कुल स्थिर थे, बिल्कुल रुके हुए थे, पर जब उस लेटर को वो रीड कर लेता है तो उसके हाथ जो है वो ट्रेम्बलिंग करने लग जाते हैं, मतलब थोड़े कांपने लगते हैं। और, और वो नोट बड़ा ही छोटा था और वो नोट ये है, Bob I was at appointment place, मैं उसी जगह पर था जहाँ पर हमारी अपॉइंटमेंट थी, जहाँ पर हमें मिलना था, मैं वहाँ पर आ चुका था। मैं जब तुम when you struck, मैं तो जब तुम खड़े थे वहाँ पर सिगार पी रहे थे, मैं बिल्कुल वहीं था, वहीं पर था। मैंने तुम्हारा फेस देखा और तुम्हारा फेस वही फेस था, वही इंसान का था जिसको शिकागो जो है ढूंढ रहा है, शिकागो पुलिस जिसे ढूंढ रही है। पर मैं क्या कर सकता था, मैं तुम्हें अपने आप गिरफ्तार नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने इस इंसान को भेजा हुआ है।
जो कि प्लेन क्लोथ मतलब साधारण कपड़े हुए पहने हुए इस इंसान को भेजा है इस काम को करने के लिए कि जिससे कि तो वो तुम्हें पकड़ ले। और ये लेटर लिखा था जिमी ने, ठीक है, यानी जिमी वही इंसान था जो स्टार्टिंग में उस इंसान को मिला था, वो पुलिसमैन। तो यहाँ पर ये जो स्टोरी है वो कंप्लीट होती है, ठीक है। And thank you and have a nice day.